हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम कुछ इस तरह का TEXT REVEAL ANIMATION create करेंगे और साथ ही इसे as a motion graphic template export भी करेंगे ताकि आप इसे ईजिली अपने फ्यूचर प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सको। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले Premiere Pro पे आके अपना यहाँ पे टेक्स्ट टाइप कर लेना है। टेक्स्ट यहाँ पे लिखने के बाद टेक्स्ट को सेंट्रली आपको अलाइन कर लेना है, हॉरिजॉन्टली भी और वर्टिकली भी। Then इसके बाद आपको अपने टेक्स्ट लेयर को सेलेक्ट करके एक शेप क्रिएट करना है, रेक्टेंगल शेप क्रिएट करना है आपको। आप चाहे तो यहाँ से भी शेप ड्रॉ कर सकते हैं या फिर आप essential graphics पैनल में इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, न्यू लेयर के ऑप्शन पे, तो आपको यहाँ से भी काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं जिसमें कि आप रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकते हैं। ओके, then इसके बाद आपने जो ये रेक्टेंगल ड्रॉ किया है इसे आपको एडजस्ट कर लेना है आपके टेक्स्ट वाली लेयर के अकॉर्डिंग, और इसका जो एंकर पॉइंट है ये आपको रखना है राइट साइड में। अगर आप इस तरह से मूव करते हैं और अगर स्नैप ना हो तो आप कंट्रोल प्रेस करके रखेंगे तो ये स्नैप हो जाएगा एक पॉइंट पर, तो आपको इस तरफ प्लेस कर देना है। Then इसके बाद को essential graphics पैनल में यहाँ पे देखेंगे तो शेप और टेक्स्ट दोनों लेयर आपको देखने को मिलती हैं। शेप वाली लेयर को आपको नाम दे देना है रेक्टेंगल। Then इस लेयर को आपको डुप्लीकेट करना है और नीचे वाली लेयर को हम नाम दे देंगे मास्क। हम एक मास्क क्रिएट करने वाले हैं ताकि ये हमें TEXT REVEAL ANIMATION create करने में हेल्प करे। ओके, तो मास्क वाली लेयर पे सेलेक्ट करके आप मास्क विद शेप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और इसे इन्वर्ट कर देंगे। इससे होगा ये कि जब हम इसे ड्रैग करेंगे तो ये शेप टेक्स्ट को कवर कर लेगा। ओके, इसके बाद अब हम रेक्टेंगल वाले लेयर को सेलेक्ट करके यहाँ पे एनिमेशन स्टार्ट करेंगे ताकि हमारा ये रिवील होता हुआ इफेक्ट हमें मिल सके। इसके लिए हम चाहते हैं कि जो ये मास्क है वो भी रेक्टेंगल के साथ मूव करे, जिसके लिए आपको मास्क को सेलेक्ट करके यहाँ पर रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन के ऑप्शन में यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और सेलेक्ट करेंगे रेक्टेंगल जिसके साथ आप उसे अटैच करना चाहते हैं। ओके, then इसके बाद इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये आपके मास्क को रेक्टेंगल के साथ सभी कॉर्नर्स से मैच करता हुआ आगे बढ़ेगा। ओके, then इसके बाद अब बारी है अपने इस शेप को एनिमेट करने की। तो इसके लिए एनिमेशन के लिए आपको पोजीशन पे कीज़ ऐड करनी है। आप चाहे तो की फ्रेम्स आप एसेंशियल ग्राफिक पैनल से भी ऐड कर सकते हैं और चाहे तो इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल से भी ऐड कर सकते हैं। ओके, तो essential graphics पैनल में आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपका एनिमेशन जो है वो पोजीशन पे ऐड हो जाता है। ओके, इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल में तो किस तरह ऐड करना है वो आप जानते हैं। इसके लिए आपको अपनी टाइमलाइन के स्टार्टिंग में आना है, मास्क को सेलेक्ट करके इसे पूरी तरह ड्रैग कर देना है ताकि आपकी टेक्स्ट को कवर कर ले। Then उसके बाद फिर से आपको अपने रेक्टेंगल वाली लेयर को सेलेक्ट करना है, टाइमलाइन के स्टार्टिंग में आकर आपको अपने एनिमेशन को ऑन करना है और कुछ सेकेंड्स आगे जाने के बाद अप्रॉक्स 1 सेकेंड आगे जाकर रेक्टेंगल को कुछ इस तरह से आपको ड्रैग करना है ताकि स्लोली ये रिवील हो जाए। ओके, तो कुछ इस तरीके का आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा। आप इसे और स्मूथ बना सकते हैं। इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल में शेप वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, पोजीशन पे आएंगे, दोनों की फ्रेम को सिलेक्ट करके ईज इन करेंगे, then again ease out. काफ़ी स्मूथ हो जाता है आपका एनिमेशन इस ऑप्शन से। ओके, आप इस रेक्टेंगल को डिज़ायर्ड शेप, डिज़ायर्ड डायरेक्शन में आप इसे एनिमेट कर सकते हैं ताकि आपको अलग अलग एनिमेशन मिले। इसे आप लोअर थर्ड क्रिएट कर सकते हैं और इसे आप motion graphic टेम्पलेट के तौर पे एक्सपोर्ट करके अपने डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे जहाँ पे भी आपको बेटर लगे वहाँ पे सेल कर सकते हैं ताकि आप इससे अर्न भी कर सकें। और अगर आप अपने अगले प्रोजेक्ट में इसे यूज़ करना चाहते हैं तो उसमें भी आपका काफ़ी टाइम बचेगा इसके थ्रू। तो जिस तरह से ये एनिमेट इन हुआ है, अगर आप चाहते हैं कि एनिमेट आउट भी हो तो जहाँ पे ये पूरी तरह से रिवील हो चुका है इससे कुछ फ्रेम्स आगे आकर आप इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल पे आएंगे, पोजीशन पे एक ब्लैंक की फ्रेम ऐड करेंगे, then उसके बाद कुछ फ्रेम्स आगे आकर इसकी पोजीशन को फिर से आप इस तरह से ड्रैग कर देंगे ऑपोजिट डायरेक्शन में। कुछ इस तरीके का एनिमेशन आपको देखने को मिलेगा अपने इंट्रोज में। तो जिस तरह से ये shape rectangle right to left आता हुआ दिखाई दे रहा है, तो अब हम ये चाहते हैं कि टेक्स्ट लेयर वो भी हमें लेफ्ट टू राइट आता हुआ दिखाई दे, जिसके लिए हम जहाँ पे ये पूरी तरह से रिवील हो रहा है उस वाले फ्रेम पर आएंगे। Then इसके बाद यहाँ पे एक ब्लैंक की फ्रेम ऐड करेंगे, टेक्स्ट वाली लेयर को सिलेक्ट करके एक ब्लैंक की फ्रेम ऐड करेंगे। Then इसके बाद स्टार्टिंग में जाएंगे लेयर के और इस टेक्स्ट लेयर को ड्रैग करेंगे लेफ्ट साइड में। ओके, तो कुछ इस तरीके का आपको एनिमेशन देखने को मिलेगा जिसमें कि आपका टेक्स्ट लेयर भी एनिमेट होगा और शेप लेयर भी एनिमेट होगा, कुछ इस तरह से। एंड दोस्तों, motion graphic टेम्पलेट क्रिएट करना बहुत ही ईजी है। आपने जो यहाँ पे एनिमेशन क्रिएट किया हुआ है, इस लेयर को आपको सेलेक्ट करके राइट क्लिक करना है और यहाँ पे जो ऑप्शन है export as motion graphic template, इस पर आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पे आप जो भी नाम देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। ब्राउज पे क्लिक करके आप लोकेशन दे सकते हैं कि आप कहाँ पे सेव करना चाहते हैं। Then इसके बाद इन ऑप्शंस को आपको सेलेक्ट कर देना है कि आप इसके थंबनेल के तौर पे क्या रखना चाहते हैं। अगर आप ये mogrt file की CSG आप यूज़ कर रहे हैं जहाँ पे कि ये फॉन्ट जो इसमें यूज़ हुआ है वो वहाँ नहीं है, तो अगर आप वार्निंग साइन देना चाहते हैं तो इन ऑप्शंस पे आप इनेबल कर सकते हैं। फिर इसके बाद ओके करेंगे, यहाँ पे फिर से ओके करेंगे तो ये एक्सपोर्ट हो जाता है मोशन ग्राफिक टेम्पलेट के फॉर्म में। इसे आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। ओके।
Thanks. Love you.
ठीक है, एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए।